इस लेक्चर के अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात होगी जो मैंने कल आपको असाइनमेंट भी दी थी। टू इंपॉर्टेंट थिंग्स वो क्या होती हैं? होती हैं eigenvectors and eigenvalues. ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या हैं, ठीक है। अब इनको समझाने के लिए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक जादुई डब्बा है और जादुई डब्बे के अंदर मैं कोई भी चीज़ डालता हूँ वो बड़ी होके बाहर आ जाती है। फॉर एग्जांपल मैं उसके अंदर ये अपने एयरपॉड्स रखता हूँ, ये डबल होके यानी कि डबल साइज़ में होके मेरे पास बाहर आ जाते हैं। मैं इसके अंदर अपनी चैपस्टिक रखता हूँ, ये डबल होके मेरे पास आ जाती है। मैं इसके अंदर अपना वॉलेट रखता हूँ, ये साइज़ में डबल होके मेरे पास आ जाता है। पहली चीज़ तो ये है कि जब भी कोई चीज़ रखें वो उस मैजिक बॉक्स का मतलब ये है कि वो डबल कर देता है चीज़ों को। सेकंड ये है कि अगर ये पेन की पोजीशन मेरी इस साइड पे है और वो मैजिक बॉक्स इसकी पोजीशन भी चेंज कर देता है तो वो मैजिक बॉक्स दो किस्म की चीज़ें अप्लाई कर रहा है उस पर। एक तो उसका साइज़ को स्केल करके डबल कर रहा है, ठीक है। सेकंड ये कर रहा है उसकी डायरेक्शन को भी फ्लिप कर रहा है, ठीक है। इस मैजिक बॉक्स को अपने माइंड में रखिएगा। अब हम कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं कि eigenvectors and eigenvalues क्या होती हैं, ठीक है। अब ये जो मैजिक बॉक्स वाली मैंने एग्जांपल आपको बताई है, अगर आपके माइंड में ये एग्जांपल रहेगी then it would be easier for you guys to understand के eigenvalues and eigenvectors होते क्या हैं, ठीक है। अब यहाँ पे से फॉर एग्जांपल वो जो मैं बॉक्स की बात की है वो ये है, ठीक है। ये मेरे पास बॉक्स है, मैंने इसके अंदर कार डाली, ठीक है। ये मेरे पास कार टू एक्स में आ गई। टू एक्स क्वांटिटी नहीं मैं कह रहा, डबल साइज उसका बड़ा हो गया, ठीक है। और अगर मैं इसी बॉक्स के अंदर से फॉर एग्जांपल मैं पेन रखता हूँ, ये वाले पेन का साइज़ जो है ये आउटपुट करता है टू एक्स पेन के अंदर कर देता है, मतलब पेन का साइज़ जो है वो डबल हो जाता है। अगर मैं इसी के अंदर कोई और चीज़ ऐड करता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैं बाइसिकल रखता हूँ, बच्चों वाली बाइसिकल रखता हूँ, वो मेरे पास बड़ी होके आ जाती है, मतलब टू एक्स हो जाता है बाइसिकल का साइज़, ठीक हो गया। अब हमारे पास ये जो मैजिक बॉक्स है इसकी ये खासियत है कि कोई भी चीज़ इसके अंदर डाली जाए तो ये मेरे पास साइज़ उसका डबल करके मुझे प्रोवाइड कर देती है। और अगर ये साथ में साइज़ के साथ साथ अगर मैंने फॉर एग्जांपल बाइसिकल बनाई है just for the sake of bicycle, और उस बाइसिकल की जो डायरेक्शन है, मुझे ड्राइंग मेरी बहुत शुरू से गंदी है, so I am just trying to build a bicycle, उसकी डायरेक्शन जो है इस साइड पे है, ठीक है। और जब मेरी नई बाइसाइकिल बनती है, मैं इसी को सिलेक्ट करता हूँ और इसका साइज़ फिर डबल करेंगे, ये मेरे पास आती है, कॉपी पेस्ट, इसको यहाँ पे लाता हूँ, ये सेम डायरेक्शन में लेकिन साइज़ इसका डबल हो गया मेरे पास, ठीक है।
ये डबल हो गया। अब ये जो मेरे पास बाइसाइकिल आई है जिसका साइज़ मेरे पास डबल होके आया है, ठीक है, तो इसका मतलब है अगर इसका साइज़ मेरे पास वन एक्स था, वन एक्स था, ये वाला टू एक्स हो गया इसी बाइसाइकिल का साइज़, और उसकी डायरेक्शन सेम रही है। अब यहाँ पे देखते हैं कि आइगन वेक्टर क्या होती है, ठीक है, ओके। अब इसको समझाने के लिए हम eigenvectors and eigenvalues देखेंगे। आप इस इक्वेशन को, ये जो मैंने अभी आपके सामने लिखी है, जो मैजिक बॉक्स बनाया है, इसको ज़रा अच्छे से देख लें। मैं थर्टी सेकेंड आपको देता हूँ, आप अपने दिमाग में इसकी जो वैल्यू है उसको बिठा लें एक दफ़ा। बड़े आसानी के साथ हमने ये चीज़ समझनी है, हमने स्किप नहीं करना इसको, ठीक है। समझ आ गई आपको? अब मेरी बात याद रखिएगा एक बड़ी गौर से। मैंने जब साइकिल की डायरेक्शन ये रखी है, साइकिल बड़ा होके इसी डायरेक्शन में आ गया है, लेकिन जैसे ही मैं पेन इस डायरेक्शन में रखता हूँ, पेन की डायरेक्शन नीचे को हो जाती है, ऊपर को हो जाती है, ये डिफरेंट साइडों पे। कार इस डायरेक्शन में रखता हूँ, कार बड़ी भी होती है, उसकी डायरेक्शन भी चेंज हो जाती है। बाइसाइकिल इस डायरेक्शन में रखी है मैंने, वो बाइसाइकिल मेरे पास वैसे ही आ गई। सो मेरे पास कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी डायरेक्शन और साइज़ दोनों चेंज हो रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी साइज़ तो चेंज हो रहा है लेकिन डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही, ठीक है। इन्हीं चीज़ों को, इन्हीं स्पेशल आइटम्स को हम वेक्टर्स कहते हैं, ठीक है। और अगर वो अपनी डायरेक्शन चेंज कर लें दूसरी साइड पे तब भी वो वेक्टर्स होंगे, लेकिन स्पेसिफिक वो वाले वेक्टर्स जो अपनी डायरेक्शंस चेंज ना करें उनको हम बोलते हैं आइगन वेक्टर्स, ठीक है। सो आइगन वेक्टर्स हमारे पास कौन से होंगे? जब भी वो किसी, किसी ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर रखे जाएं वो अपनी डायरेक्शन को चेंज ना करें, ठीक है। सो ये वो वाले हैं, साइज चेंज हो जाएगा, size will be change but direction will remain same, ठीक हो गया। इनको बोलते हैं आइगन वेक्टर्स। अब आइगन वैल्यूज क्या हैं, गौर कीजिएगा। यहाँ पे जो उसका साइज था वो ये वाला वन यूनिट था, जब इससे डबल हुआ तो वो ये वाला हो गया टू यूनिट। इसका मतलब है ये जो यूनिट वेक्टर के साथ जो स्केलर मल्टीप्लाई करके उसका साइज में इंक्रीज ला रहा है, इसी को हम आइगन वैल्यू बोलते हैं, समझ आ गई बात की? अगर कोई चीज़ अपनी डायरेक्शन चेंज ना करे, ऐसा वेक्टर जिसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होती लेकिन उसका साइज़ चेंज होता है, उसे आइगन वेक्टर बोलते हैं। और वो वाली चीज़ जि-, जितना उसका साइज़ इंक्रीज़ करके डबल हो रहा है, ट्रिपल हो रहा है, वट एवर इट्स कमिंग, तो उसको हम बोलते हैं आइगन वैल्यूज़। ये आइगन वैल्यू दो भी हो सकती है अगर चीज़ डबल हो गई है, मतलब वन एक्स ये था, ये टू एक्स हो गया, तो आइगन वैल्यू इसकी क्या होगी, दो। अगर यही चीज़ मतलब यहाँ से दोबारा जब हमने छोटा कर लिया इसको, ये हो जाएगा पॉइंट फाइव, तो आइगन वैल्यू क्या है इसकी, वन बाई टू, यानी कि हाफ कर दिया या पॉइंट फाइव कर दिया, ठीक है। सो इस तरीके से हम आइगन वैल्यूज़ और आइगन वेक्टर्स को हम देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई। अब हमारे पास आइगन वैल्यूज़ और आइगन वेक्टर्स को किस तरीके से हम फाइंड आउट करते हैं वो देखते हैं। ओके, हमारे पास है जी जनाब एक सिंपल मैट्रिक्स है, सिंपल सी चीज़ है हमारे पास, ठीक है। मैं यहाँ पे दो ज़ीरो और ज़ीरो तीन ये ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। अब इसका हम आइगन वेक्टर्स और आइगन वैल्यूज़ जो हैं वो कैलकुलेट करते हैं, दो ज़ीरो और ज़ीरो तीन। अब आपको भी पता है कि ये दो ज़ीरो एंड ज़ीरो तीन है, ये हमारे पास एक मैट्रिक्स है, each has a position like in किसी भी तरीके से जब भी हम कोई काम कर रहे होते हैं मैट्रिक्स का तो हमारे पास उन, उनकी पोजीशंस होती हैं, ठीक है। अगर आप इसको देखें तो ये किस चीज़ की पोजीशन होती है, आई हैट की। ये वाली किसकी होती है, जे हैट की। ऐसे ही है, ये दो वेक्टर्स जो हैं हमारे पास इसी तरीके से होते हैं। अब इनको मैं करता हूँ प्लॉट, इस तरीके से इस वेक्टर को प्लॉट करता हूँ। आई हैट का मतलब क्या हुआ, अगर टू ज़ीरो है वैल्यू, टू होता है एक्स, तो वन टू यहाँ पे ये वेक्टर आएगा and this would be something like this two zero, ठीक है। और अगर हम नीचे वाले को देखें जे हैट, तो दिस इज ज़ीरो एंड थ्री, तो ये बनता है ज़ीरो एंड ये इसकी वैल्यू तीन है, वन टू एंड थ्री। सो ये हमारे पास वन एंड टू है, वन टू एंड थ्री आ गया। तो ये हमारे पास जे हैट है, ये हमारे पास आई हैट है। अब आप मुझे बता सकते हैं कि हमने क्या करना है, आइगन वैल्यूज एंड आइगन वेक्टर्स इसके फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। समझ आ गई बात की। अब देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, आइगन वैल्यूज़ को फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास कुछ स्पेशल फार्मूले होते हैं। फॉर एग्जांपल हम इनको नंबर्स के थ्रू भी लिख सकते हैं, सही है। ये जो हमारे पास ख़ास तौर पे डायगोनल है, इनको हम आइगन वैल्यूज़ बोल देते हैं अक्सर औकात। क्यों आइगन वैल्यूज़ बोलते हैं मैं अभी आपको समझाता हूँ। पहले हम इसका आइगन वेक्टर दरियाफ्त कर लें, ठीक है। आइगन वेक्टर, आइगन वेक्टर क्या होगा वो हम दरियाफ्त करते हैं। जब हमने इस चीज़ को यहाँ पे ड्रॉ किया तो अगर आप गौर करें इसको यूनिट वेक्टर के अंदर अगर हम लेके आएँ तो हमारे पास जो इसकी वैल्यू बनती थी दैट वाज वन यहाँ पे और वन यहाँ पे, ठीक है। तो ये दो के साथ मल्टीप्लाई हुआ, ये तीन के साथ हुआ, तो इसी वजह से ये दो की वैल्यू यहाँ पे आ गई, तीन की वैल्यू यहाँ पे आ गई, ठीक है। मतलब अगर इनके बेस वेक्टर्स देखे जाएं तो I and J hat one one के थे, ठीक है। एक को तीन से मल्टीप्लाई किया गया, दूसरे को किया गया दो से, और इनकी डायरेक्शन भी सेम रही, डायरेक्शन भी सेम रही और ये इस साइड पे रही। यानी कि इस एक मैट्रिक्स का जो आइगन वेक्टर है ये होगा, क्या होगा, गौर करें ज़रा, इस एक डायरेक्शन का आइगन वेक्टर जो हमारे पास पहले वाला होगा वो वन ज़ीरो होगा। वन ज़ीरो क्यों होगा ये आपको भी पता है, क्योंकि हम उसको जब ड्रॉ कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू कुछ इस तरीके से हमारे पास आ रही है, ठीक है, वन ज़ीरो। और अगर मैं दूसरा आइगन वेक्टर देखूं तो हमारे पास कौन सा होगा, आपको भी पता है, ज़ीरो एंड वन। हमने क्या किया है, जब एक मैट्रिक्स बना है उसने इस I hat and J hat को मल्टीप्लाई किया है विद टू थिंग्स, ठीक है, एक दो के साथ मल्टीप्लाई हुआ, एक तीन के साथ। और दो के साथ अगर आई हैट की वैल्यू लिखें तो ये है, तीन के साथ अगर मैं जे हैट की वैल्यू लिखूं तो वो ये है। अब अगर हम इनको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास वही वेक्टर नहीं बनता। अगर आप गौर करें यहाँ पे टू वन ज़ा टू ज़ीरो प्लस यहाँ पे आएगा जनाब हमारे पास ज़ीरो एंड थ्री, तो एट द एंड हमारे पास टू बाई थ्री का ये वाला इस तरीके से वेक्टर बनता है। लेकिन अगर आप गौर करें आई हैट और जे हैट को अगर हम सेपरेट सेपरेट कर रहे हैं तो हमारे पास टू ज़ीरो आएगा एक मैट्रिक्स इसकी ट्रांसफॉर्मेशन, और दूसरी ज़ीरो थ्री आएगी, ये वाले मैट्रिक्स की ट्रांसफॉर्मेशन आएगी। इस मैट्रिक्स से हम वापस जा रहे हैं और फाइंड आउट कर रहे हैं कि इसका आइगन वैल्यू क्या थी, यानी कि बेस को कितने से मल्टीप्लाई किया तो वो हमारे पास वैल्यू आई, और सेकंड हमने देखा है कि इसका वेक्टर यानी कि इसका जो मेन वेक्टर था वो क्या था, ठीक है। So this is how you can actually identify the eigenvectors and eigenvalues. ये बहुत आसान होता है जब आप छोटे लेवल पे इसे देख रहे होते हैं, ऑब्वियसली जब आप बड़े लेवल पे जाएंगे तो आपको इसको और भी अच्छी डिटेल में देखना पड़ेगा। एंड I know कि ये, अ, छोटे लेवल पे इसको समझना आसान होता है, लेकिन जब बड़े लेवल पे जाते हैं then you need to find out some coding examples जिनके अंदर जाके आप इनको, अ, सही तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। अब जिसको इस चीज़ की अभी समझ नहीं आई वो इसी वीडियो को दोबारा से रिवाइज़ करके देखें, उन्हें अच्छे से समझ आ जाएगी। यहीं पे पॉज करें वीडियो, क्योंकि लाइव स्ट्रीम में अगर आप देख रहे हैं तो आप थोड़ा सा पीछे जाके दोबारा से उन बातों को सुनें। अगर आपको लगता है कि फिर नहीं समझ आई, दो दफ़ा सुने, तीन दफ़ा सुने, it will be clear for you. क्यों? क्योंकि बेसिस वेक्टर से बात चली है, जो मैंने बेसिस वेक्टर्स बनाए थे स्टार्ट के अंदर आई एंड जे हैट, ये इनसे बात चली है। तो जो हमें टू थ्री ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पे आ रहे हैं, अगर आप देखें तो मैंने यही आपको दिखाया ना टू और थ्री, ये जब ट्रांसफॉर्मेशन लगती है टू बाई थ्री की यहाँ पे आई एंड जे पे, तो हमारे पास ये वाला, अ, मैट्रिक्स जो है ये एक ट्रांसफॉर्मेशन होती है। इसके eigenvalues and eigenvectors क्या है कि कहाँ से ये स्टार्ट हुआ, यानी कि इसका आई हैट जे हैट क्या था, including the dimension and vector direction. अब मैं आपको इसका थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। कोई भी मैट्रिक्स जब हमारे पास आता है ना, हम जब इस मैट्रिक्स को देखते हैं, इसका मतलब है कि ये कोई ट्रांसफॉर्मेशन है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है जो किसी यूनिट बेसिस वेक्टर पे अप्लाई हुई है, बेसिस वेक्टर्स पे अप्लाई हुई है, ठीक है। अब बेसिस वेक्टर्स क्या हैं ये आपको भी पता है कि कोई भी ऐसा वेक्टर जिसकी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन है और उसका स्पेसिफिक डायमेंशन है, और यूजुअली ये वन की होती है इसकी डायमेंशन एंड इसकी डायरेक्शन, ठीक है, या ऊपर होगी या राइट साइड पे। अब हमें नहीं पता ये ऊपर थी या नीचे थी, लेकिन जब हमने ये वाला वेक्टर ड्रॉ किया और ये वाला वेक्टर ड्रॉ किया तो हमें पता चला कि हमारे पास इनकी डायरेक्शन आ सकती है। जैसे मैंने यहाँ पे टू ज़ीरो ड्रॉ किया, यहाँ पे ज़ीरो थ्री ड्रॉ किया, तो मेरे पास इनकी डायरेक्शन आ गई कि ये एक पॉसिबल डायरेक्शन हो सकती है। अच्छा, अब जब यूनिट वेक्टर हमने फाइंड आउट कर लिए, वो तो हमें बताते हैं कि वेक्टर की डायरेक्शन, वेक्टर डायरेक्शन। अब आपको भी पता है कि आइगन वेक्टर एक ऐसा वेक्टर होता है जो बेसिस वेक्टर की डायरेक्शन रखता हो। यही चीज़ तो मैंने बाईसाइकिल वाली एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में समझाई है ना कि बाईसाइकिल का साइज बड़ा हो गया लेकिन डायरेक्शन सेम है। तो जो चीज़ सेम डायरेक्शन से बढ़ रही है, इसका मतलब जो इसकी डायरेक्शन है और जो इसकी डायरेक्शन है वही डायरेक्शन होगी आपके आइगन वेक्टर की, और वही डायरेक्शन होगी आपके बेसिस वेक्टर की, ठीक है। तो बेसिस वेक्टर और आइगन वेक्टर की डायरेक्शन सेम रहेंगी। अब ये तो हमें पता चल गया। ऑब्वियसली जब हमने स्केलर इसमें से निकाल लिया तो हमारे पास स्केलर जो होगा वो Eigenvalues होंगे। दैट सिंपल इट इज, ठीक है। Eigenvalues, Eigenvalues. तो जारी बात है इस तरीके से आप eigenvalues and eigenvectors जो हैं उन्हें देख लेते हैं। Eigenvalues and eigenvectors की कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं which you can find out later on. आप अगर ख़ुद से भी इसको देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी, बट आई वुड सजेस्ट कि जब आप eigenvectors and eigenvectors को, uh, eigen, eigenvalues and eigenvectors को देखें तो उनकी की प्रॉपर्टीज़ को ज़रूर फाइंड आउट करें, की प्रॉपर्टीज़ को ज़रूर फाइंड आउट करें। मैं भी आपको दिखा देता हूँ अभी दो तीन इसकी जो की प्रॉपर्टीज़ इंपॉर्टेंट है, और फिर आपको और भी डिटेल में इसकी समझ आ जाएगी, ठीक है। राइट, लेट्स सी।
इसकी जो एक मेन प्रॉपर्टी है वो मैं आपको बता देता हूँ, वो ये होगी कि ये मल्टीप्लिसिटी होती है ऑफ योर बेसिस वेक्टर्स, यानी कि बेसिस वेक्टर्स की एक्सटेंडेड फॉर्म होती है ये eigenvalues एंड Eigenvectors. और यूजुअली आप तभी फाइंड आउट करते हैं जब आपके पास कोई स्पेसिफिक मैट्रिक्स होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर 90 डिग्री की इसकी रोटेशन हुई होती तो मेरे पास Eigenvalues और Eigenvectors नहीं आते। रीज़न क्या है कि जब 90 डिग्री राइट साइड पे मैं इसे रोटेट करता तो एक्स वाई बन जाता और वाई जो होता वो एक्स बन जाता। मिसाल के तौर पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मेरे पास अगर ट्रांसफॉर्मेशन कुछ इस तरीके से लगी है कि ये मेरे पास 90 डिग्री रोटेट होके ये जे हैट बन गया और ये आई हैट बन गया, तो हमारे पास जो आई हैट की पहली पोजीशन थी वो ये थी, सेकंड हमारे पास ये बन गई है। तो ये इसका आइगन वेक्टर नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई है। So we need to check that हमारे पास डायरेक्शन सेम रहेगी एंड देन स्केलर क्वांटिटी की मल्टीप्लिकेशन जो है हमारे पास आ जाएगी। And then you can also find out few other key properties whenever you want to, uh, do that.